तो अगर आपका भी टारगेट है 2024 का बोर्ड एग्जाम तो ये वीडियो स्पेशली आपके लिए ही बनी है, क्योंकि इस वीडियो में मैं आपको पूरा STRATEGY, पूरा रोड मैप बताऊंगा, जिसको अगर आप फॉलो करते हैं तो आपका बोर्ड एग्जाम का syllabus सिर्फ 3 मंथ्स में कवर हो जाएगा। ठीक है, और इसके लिए मैं आपको ये नहीं बोलूंगा कि आप डेली का 10-10 12-12 घंटे पढ़ो, डेली 6-6 7-7 घंटे पढ़ो, ऐसा नहीं है। हवा में बात नहीं करेंगे, पूरा प्रैक्टिकल STRATEGY के बारे में डिस्कस करेंगे इस वीडियो में। अगर आप डेली 3.5 से 4 घंटे भी पढ़ते हैं तो ये एनफ है। ठीक है, तो चलिए शुरू करते हैं। अब सबसे पहला क्वेश्चन आपके माइंड में ये आएगा कि वाई STRATEGY, आपको इस STRATEGY वाले वीडियो को देखने की जरूरत क्यों है। तो इसका आंसर इस तरह से आप देख सकते हैं, फॉर बी अ topper, यानी कि अगर आपको बोर्ड एग्जाम में टॉपर बनना है, आपको अपने स्कूल में टॉपर बनना है, तो आपको ये STRATEGY वाली वीडियो देखनी पड़ेगी। या फिर किसी किसी स्टूडेंट्स का ये भी मोटिव हो सकता है फॉर प्रूव सोसाइटी, अपने सोसाइटी को प्रूव करने के लिए कि हाँ मैं भी कर सकता हूँ, मैं भी टॉपर बन सकता हूँ, मेरे भी अच्छे मार्क्स आ सकते हैं बोर्ड एग्जाम में। तो सोसाइटी को प्रूव करने के लिए भी ये STRATEGY वाली वीडियो आपको देखने की ज़रूरत पड़ेगी। इसके अलावा और अलग-अलग भी मोटिव हो सकते हैं, फॉर रिस्पेक्ट या प्राउड योर पेरेंट्स, अपने पेरेंट्स को सोसाइटी में प्राउड फील कराने के लिए भी आपको ये STRATEGY वाली वीडियो देखनी पड़ेगी। इसके अलावा अगर आप 95 प्लस मार्क्स अचीव करना चाहते हैं बोर्ड एग्जाम में तो भी आपको STRATEGY वाली ये वीडियो देखनी पड़ेगी। इसके अलावा अगर आप अपने दोस्तों को, अपने फ्रेंड्स को शो करना चाहते हो तो भी आपको ये वीडियो देखने की ज़रूरत पड़ेगी। ठीक है, इस वीडियो में पूरा हम रोड मैप देखेंगे, पूरा कंप्लीट STRATEGY के बारे में बात करेंगे, जिससे आप सिर्फ 3 मंथ्स में अपना syllabus कंप्लीट कर सकते हो। और syllabus कंप्लीट करने के बाद क्या करना है वो भी मैं आपको आगे बताऊंगा वीडियो के लास्ट में, तो पूरा वीडियो देखना। अब अगला क्वेश्चन ये आएगा आपके माइंड में कि आपका जो बोर्ड एग्जाम है वो कब होगा। तो देखिए, 15 फरवरी से 10 अप्रैल तक ये डेट है CBSE बोर्ड का, यानी कि CBSE का जो बोर्ड एग्जाम होगा वो 15 फरवरी से स्टार्ट होकर के 10 अप्रैल तक चलेगा। इसके अलावा बिहार बोर्ड, यूपी बोर्ड, इसके अलावा अदर स्टेट के भी जो बोर्ड एग्जाम है वो भी इसी के आसपास ही स्टार्ट होंगे, फरवरी या फिर मार्च से स्टार्ट होंगे। ठीक है, अब इसके बाद देखिए, आपके पास अगर आप class 10th में हैं तो आपके पास मेनली जो सब्जेक्ट्स हैं वो यही होंगे। टोटल सब्जेक्ट्स की बात कर रहे हैं हम। आपके पास MATHS होगा, इंग्लिश होगा, हिंदी होगा, इसके अलावा साइंस और सोशल साइंस, ये 5 सब्जेक्ट्स तो आपके पास होंगे ही होंगे। इसके अलावा किसी किसी स्कूल में स्टूडेंट्स के पास संस्कृत भी होता है, होम साइंस भी होता है, ये एडिशनल होते हैं। तो ये कुछ बातें थी। अब आगे बढ़ते हैं। तो सबसे पहले हम बात करते हैं आपके पास जो MATHS सब्जेक्ट है इसके बारे में। अब देखिए, MATHS जो है इसमें आपके टोटल कितने चैप्टर्स हैं, 14 चैप्टर्स हैं, यानी कि आपके syllabus में MATHS में से 14 चैप्टर आ रहे हैं। अब आपको क्या करना है कि एक चैप्टर जो है आपका, यानी कि 14 चैप्टर में से सबसे पहले आपको एक चैप्टर लेना है और इसे आपको ऑलमोस्ट 7 दिनों में, 7 डेज में कंप्लीट करना है। ज़्यादा आपको तेजी से नहीं चलना है क्योंकि ये आपका MATHS सब्जेक्ट है जिससे बहुत ज़्यादा स्टूडेंट्स डरते हैं। तो इसीलिए एक चैप्टर को आपको आराम से 7 दिनों में कवर करना है, ठीक है। अब मेरी बात को ध्यान से सुनते जाना। सबसे पहले 7 दिनों में से जो आपका डे 1 होगा, फर्स्ट डे, उसमें आपको क्या करना है कि आपको YouTube पर आपको एक्सरसाइज की क्लास देखनी है और उसमें जितने भी एक्सरसाइज के क्वेश्चंस हैं उनको अच्छे से समझना है और जहां पर जरूरत पड़े वहां पर आपको नोट बनाना है, ठीक है। नोट्स बनाना बहुत ज़्यादा इम्पोर्टेंट है। ये बोरिंग काम है, मैं भी मानता हूँ, लेकिन यही आपके बहुत ज़्यादा काम आने वाला है बोर्ड एग्जाम में, ठीक है, रिवीजन के टाइम पर। तो इसीलिए आपको फर्स्ट डे पे क्या करना है कि YouTube पर आपको एक्सरसाइज की क्लास देखनी है, आपको समझना है चैप्टर को और साथ के साथ नोट बनाते जाना है। आपको जैसे फॉर्मूले होते हैं उन्हें भी आपको लिखते जाना है, ठीक है। फिर इसके बाद डे 2 में आपको क्या करना है, यानी कि सेकेंड डे में आपको क्या करना है कि फर्स्ट डे के दिन आपने YouTube पर जिस जिस एक्सरसाइज के क्वेश्चंस को समझा है उन्हें आपको सेकेंड डे पर प्रैक्टिस करना है। जो एक्सरसाइज के क्वेश्चंस हैं उनको आपको सेकेंड डे पर खुद से सेल्फ प्रैक्टिस करना है। इसी तरह से डे 3 पर आपको YouTube पर नेक्स्ट एक्सरसाइज की क्लास देखनी है और नोट बनाना है। और डे 4 पर आपको जो डे 3 का एक्सरसाइज आपने समझा है YouTube पर उसे आपको सेल्फ प्रैक्टिस करना है। इसी तरह से डे 5 पर आपको YouTube पर क्लास देखना है और डे 6 पर आपको प्रैक्टिस करना है। और जो आपका डे 7 होगा उसमें आपको एक्स्ट्रा क्वेश्चंस की प्रैक्टिस करनी है। अब एक्स्ट्रा क्वेश्चंस आप कहाँ से लाएंगे, तो इसके लिए मैं आपको एक बुक बताता हूँ, ये आप देख सकते हैं, ये ओसवाल पब्लिकेशन की ओर से Most likely CBSE question bank के नाम से ये बुक है, ठीक है। इस बुक में आपको हर एक चैप्टर के हर एक टाइप के क्वेश्चंस और उसके सॉल्यूशंस विद एक्सप्लेनेशन दिए हुए हैं, चाहे शॉर्ट आंसर टाइप क्वेश्चन हो, लॉन्ग आंसर टाइप क्वेश्चन हो, इसके अलावा assertion and reasoning based questions हो, यानी कि हर एक टाइप के क्वेश्चंस इसमें दिए हुए हैं। तो आप एक्स्ट्रा क्वेश्चंस की प्रैक्टिस के लिए इस बुक को प्रेफर कर सकते हैं। इस बुक को बाय करने का लिंक डिस्क्रिप्शन में दिया हुआ है, वहां पर क्लिक करके आप इस बुक को बाय कर सकते हैं, ठीक है। तो ये बात हमने कर लिया कि मैथ्स जो है उसका आपका STRATEGY क्या रहेगा, यहाँ पर मैंने आपको समझा दिया। आप अपने अकॉर्डिंग इसको फ्लक्चुएट कर सकते हैं। मैं ये नहीं कह रहा हूं कि आपको जैसा मैंने ये समझा है बिल्कुल इसी तरह से आपको रोबोट की तरह चलना है, ऐसा मैं आपको नहीं कह रहा। थोड़ा बहुत फ्लक्चुएट आपका हो सकता है शेड्यूल, ठीक है। मैं आपको बस एक रोड मैप बता रहा हूँ, ठीक है। इस तरह से आप फॉलो कर सकते हैं। तो आपने एक चैप्टर को 7 दिनों में कवर कर लिया। अब आपके टोटल चौदह, फोर्टीन चैप्टर्स हैं मैथ्स में, और एक चैप्टर के लिए आप 7 दिन दे रहे हैं तो आपके ऑलमोस्ट 98 डेज लग जाएंगे पूरा मैथ्स का खत्म करने में syllabus, ठीक है। तो ये बात हो गया आपका मैथ्स का। अब इसके बाद हम बात करेंगे जो आपका नेक्स्ट सब्जेक्ट है सोशल साइंस, ठीक है। तो सोशल साइंस में देखिए, सोशल साइंस में टोटल आपके 21 चैप्टर्स हैं। अब 21 किस तरह से हैं आपको पता है सोशल साइंस में कि आपके पास टोटल 4 बुक्स हैं, हिस्ट्री, ज्योग्राफी, पॉलिटिकल साइंस और इकोनॉमिक्स। तो इन चारों बुक्स का मिला करके आपके टोटल 21 चैप्टर्स आ रहे हैं बोर्ड एग्जाम में, ठीक है। तो इसमें आपको क्या करना है एसएसटी में कि एक चैप्टर के लिए आपको 4 डेज देना है, 4 दिनों का टाइम आपको देना है एक चैप्टर को कंप्लीट करने के लिए। अब आप कैसे कंप्लीट करेंगे? फर्स्ट डे में यानी कि डे 1 के दिन आप सबसे पहले जो चैप्टर है उसे यूट्यूब पर क्लास देखकर स्टार्ट करना, ठीक है। यानी कि जो वन शॉट वीडियोस होती हैं उनको आप यूट्यूब पर चैप्टर वाइज देखना। और फिर डे 1 के दिन आपने क्या किया, जैसे मान लीजिए फर्स्ट चैप्टर है, आपने फर्स्ट चैप्टर शुरू किया तो डे 1 पर आपको यूट्यूब पर फर्स्ट चैप्टर का वन शॉट देखना है, पूरा क्लास देखना है। उसके बाद डे 2 के दिन आपको अपनी एनसीईआरटी बुक से उसे रीड करना है फर्स्ट चैप्टर को ही, और साथ के साथ आपको नोट्स भी तैयार करते जाना है, ठीक है। फिर इसके बाद डे 3 में भी आपको सेम करना है, यानी कि जो आप डे 2 के दिन करेंगे वही आपको डे 3 में भी करना है, क्योंकि एनसीईआरटी को रीड करना और फिर साथ के साथ नोट्स बनाने में भी ज़्यादा टाइम लगता है, तो इसीलिए आपका डे 2 और डे 3 इसी में चला जाएगा। अब डे 4 के दिन आप क्या करेंगे, आप रिवीजन करेंगे। जो आपने नोट्स तैयार किया है, इसके अलावा जो जो आपने समझा है वो सब आप डे 4 में रिवीजन करेंगे। ठीक है, रिवीजन आप किसी भी तरह से कर सकते हैं, आप नोट्स के द्वारा कर सकते हैं, इसके अलावा प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस से भी कर सकते हैं, जो पिछले साल के क्वेश्चंस हैं उनसे भी कर सकते हैं। इसके अलावा जो आपके एनसीईआरटी बुक में एक्सरसाइज के क्वेश्चंस हैं उनसे भी कर सकते हैं। तो ये हमने बात कर लिया सोशल साइंस का। अब सोशल साइंस में टोटल 21 चैप्टर्स हैं, हर एक चैप्टर के लिए आप 4 दिन दे रहे हैं, तो ये आपका पूरा सोशल साइंस 84 डेज में कंप्लीट होगा। अब मेरी बात एक और ध्यान से सुनना, मैंने अभी मैथ्स का बताया था 98 डेज में कंप्लीट होगा और 84 डेज में सोशल साइंस कंप्लीट हो रहा है, तो ये अलग-अलग नहीं हो रहे हैं। आप एक दिन में करीब करीब 4 घंटे तो आप पढ़ेंगे ही, तो 4 घंटे में ऐसा तो नहीं है कि पूरे 4 घंटे आप मैथ्स पढ़ेंगे, ऐसा नहीं है। आप 4 घंटे में मैथ्स भी पढ़ेंगे, सोशल साइंस भी पढ़ेंगे, इंग्लिश भी पढ़ेंगे, इसके अलावा साइंस भी पढ़ेंगे, तो सारे सब्जेक्ट्स आप पढ़ते जाएंगे। तो इस तरह से ये सब आपका साथ के साथ कंप्लीट होता जाएगा। मैथ्स भी आपका साथ में कंप्लीट होता जाएगा, इसके अलावा एसएसटी भी, साइंस भी, इंग्लिश भी, हर एक सब्जेक्ट। ठीक है, अब आगे चलते हैं। तो अब बात करते हैं साइंस की। मैथ्स के बाद सबसे ज़्यादा जो डराने वाला सब्जेक्ट है वो साइंस ही है। तो इसीलिए साइंस में आपका क्या है कि टोटल 13 चैप्टर्स आपके syllabus में हैं, आपके बोर्ड एग्जाम में टोटल 13 चैप्टर्स आ रहे हैं। तो इसमें आपको क्या करना है कि हर एक चैप्टर के लिए, यानी कि एक चैप्टर को कंप्लीट करने के लिए आपको 7 दिनों का टाइम देना है, क्योंकि ये आपका साइंस है, साइंस समझने में थोड़ा दिक्कत होता है कई सारे स्टूडेंट्स को, तो इसीलिए इसे आप बहुत ही आराम से करना, स्लो करना, लेकिन आपको समझते जाना है सब कुछ। तो इसीलिए एक चैप्टर को कंप्लीट करने में आप लगभग 7 दिनों का टाइम लेना। अब कैसे करना है, सबसे पहले आपको 7 दिनों में से 1 से 3 दिन तक, यानी कि डे 1 से डे 3 तक आपको यूट्यूब पर क्लास देखना है। जैसे आप फर्स्ट चैप्टर साइंस का कर रहे हैं तो डे 1 से डे 3 तक आपको यूट्यूब पर उस चैप्टर का क्लास देखना है और उसे अच्छे से समझना है। फिर डे 4 से डे 6 तक आपको एनसीईआरटी को रीड करते जाना है और साथ के साथ नोट्स को भी तैयार करते जाना है। ठीक है, ये नोट्स जो हैं ये बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, इन्हें आप मत भूलना। तो डे 4 से डे 6 तक आपको एनसीईआरटी को रीड करना है और साथ में नोट्स को भी तैयार करते चलना है। और जो आपका डे 7 होगा तो डे 7 के दिन आप क्या करेंगे, रिवीजन करेंगे। ठीक है, आपने जो नोट्स बनाया है उससे रिवीजन करेंगे, इसके अलावा क्वेश्चंस को सॉल्व करके आप रिवीजन करेंगे, इसके अलावा पीवाईक्यूज आप करेंगे। तो इस तरह से आप रिवीजन कर सकते हैं। तो साइंस में आपके टोटल 13 चैप्टर हैं, एक चैप्टर के लिए आप 7 दिन का टाइम दे रहे हैं, तो इस तरह से आपका 91 डेज में साइंस भी कंप्लीट हो जाएगा। ठीक है, अब ये जो 91 डेज है ये जरूरी नहीं है कि आप 91 डेज में ही कंप्लीट करो, ये आपका फ्लक्चुएट होता रहेगा क्योंकि हमारी लाइफ है, इसमें थोड़ा बहुत अप डाउन आते रहते हैं। कभी आपका मूड नहीं होगा पढ़ने के लिए तो आप घूमने चले जाएंगे। इस तरह से जो ये आपका 91 डेज है ये ऊपर नीचे हो सकता है। ठीक है, अब इसके बाद नेक्स्ट आपका है इंग्लिश। इंग्लिश ज़्यादा टफ नहीं है, इसमें आपके टोटल 28 चैप्टर्स आ रहे हैं। ये 28 चैप्टर्स दोनों बुक्स को मिला करके आ रहे हैं और 28 चैप्टर्स में प्रोज भी है, पोएम्स भी है। ठीक है, तो सब कुछ मिला करके 28 चैप्टर्स हैं आपके इंग्लिश में। तो इसे आपको क्या करना है कि एक चैप्टर को 3 दिनों में कंप्लीट करना है। ठीक है, डे 1 पर आप क्या करेंगे, जो जैसे मान लीजिए इंग्लिश में फर्स्ट चैप्टर है तो फर्स्ट चैप्टर को आपको यूट्यूब पर उस चैप्टर को समझना है, उसकी समरी आपको देखना है, आपको स्टोरी बस अच्छे से समझना है चैप्टर्स के। ठीक है, उसके बाद क्वेश्चंस को आप इजीली कर सकते हैं। तो डे 1 पर आपको यूट्यूब पर क्लास देखना है, इसके बाद साथ के साथ आपको नोट्स भी तैयार करते जाना है। ठीक है, आप अपने अकॉर्डिंग नोट्स तैयार कर सकते हैं, जैसे आपको समझने में आसानी हो उसके अकॉर्डिंग ही आप अपना नोट्स बनाते जाना। इसके बाद डे 2 पर आपको एनसीईआरटी को रीड कर लेना है और डे 3 में आपको रिवीजन करना है। रिवीजन आप क्वेश्चंस को करके, क्वेश्चंस के आंसर करके रिवीजन कर सकते हैं। ठीक है, तो ये हमने इंग्लिश का पूरा STRATEGY देख लिया और इंग्लिश में आपके टोटल 28 चैप्टर हैं। एक चैप्टर के लिए आप 3 दिन का टाइम दे रहे हैं, तो ये आपका 84 डेज में कंप्लीट हो जाएगा। अब इसके बाद नेक्स्ट आपका है हिंदी। तो ये सबसे इजी सब्जेक्ट है। तो देखिए हिंदी में टोटल आपके 15 चैप्टर्स आ रहे हैं दोनों बुक्स को मिला करके। तो इसमें आपको एक चैप्टर के लिए सिर्फ 2 दिन का टाइम देना है, क्योंकि हिंदी ज़्यादा मुश्किल नहीं होता है, आसान होता है। डे 1 पर आपको यूट्यूब पर क्लास देख लेना है, या फिर अगर आपको एनसीईआरटी से पढ़ करके समझ में आ जाता है तो वेल एंड गुड, नहीं तो आप यूट्यूब पर इसका भी क्लासेस देख सकते हैं। ठीक है, और डे 2 पर आपको क्या करना है, सेकेंड डे पर आपको पीवाईक्यूज करना है, प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस जो हैं उनकी प्रैक्टिस करते रहना है। तो इस तरह से जो आपका हिंदी है 15 चैप्टर्स आ रहे हैं, एक चैप्टर के लिए आपको 2 दिन देना है, तो ये आपका 30 डेज में कंप्लीट हो जाएगा। ठीक है, तो ये था हिंदी का। अब आगे चलते हैं। तो अब देखिए आगे, यहाँ पर हिंदी और इंग्लिश में हमने चैप्टर्स के बारे में डिस्कस तो कर लिया कि किस तरह से आपको कंप्लीट करना है, लेकिन हिंदी और इंग्लिश में आपके ग्रामर भी तो आते हैं, तो ग्रामर को आपको नहीं भूलना है।
तो ग्रामर भी देखिए आपको लगभग 30 डेज में कंप्लीट कर लेना है। ग्रामर भी ज़्यादा मुश्किल नहीं होता है, हिंदी में व्याकरण और इंग्लिश में ग्रामर के टॉपिक्स मुश्किल नहीं होते हैं, तो ये भी आपके लगभग 30 डेज में कंप्लीट हो जाएंगे। तो इस तरह से ये जो पूरा मैंने आपको बताया है ये आपका ऑलमोस्ट 3 मंथ्स यानी कि 90 डेज का आपका मैंने STRATEGY बताया है। तो इस STRATEGY को आप फॉलो करेंगे तो आपका ऑलमोस्ट 90 डेज यानी कि 3 मंथ्स में syllabus कंप्लीट हो जाएगा। अब उसके बाद आगे का गेम समझिए। आपने 3 मंथ्स में, 3 महीने में अपना syllabus कंप्लीट कर लिया। अब उसके बाद आपका मेन काम स्टार्ट हो जाता है। आपने पूरा syllabus कंप्लीट कर लिया, आपने पूरा नोट्स तैयार कर लिया है। अब आपको पूरा का पूरा रिवीजन करना है ओनली, यानी कि अब आपको कुछ भी एक्स्ट्रा नहीं पढ़ना है। जो आपने नोट्स तैयार किया है उसी नोट से आपको रिवीजन करना है ओनली। इसके अलावा पीवाईक्यूज को सॉल्व करना है। जितने भी प्रीवियस ईयर के क्वेश्चंस हैं, जो पिछले साल में जितने भी क्वेश्चंस आए हुए हैं बोर्ड एग्जाम में, उन्हें आपको सॉल्व करना है। इसके अलावा आपको सैंपल पेपर्स को भी नहीं भूलना है, सैंपल पेपर्स को आप जरूर करना। और इसको आप इस तरह से करना, जैसे आपका 3 घंटे का पेपर होता है तो आप अपने घर पर 3 घंटे के लिए मान लेना कि आप एग्जाम दे रहे हो, तो आपको सैंपल पेपर्स को इसी तरह से सॉल्व करना है। आपको बोर्ड एग्जाम समझ करके सैंपल पेपर सॉल्व करना है और ज़्यादा से ज़्यादा आपको सैंपल पेपर्स को करना है, पीवाईक्यूज और रिवीजन, ये सब आपको जितना ज़्यादा हो सके उतना ज़्यादा करना है, ठीक है। तो ये था आपका पूरा STRATEGY। I hope आपको अच्छे समझ में आ गया है। तो अगर STRATEGY समझ में आ गया है और अगर आप फॉलो करना चाहते हैं तो आप कमेंट बॉक्स में ज़रूर लिख देना I will be topper, क्योंकि अगर आप इस STRATEGY को फॉलो करेंगे तो आप topper तो बन ही जाएंगे। तो वीडियो को एक लाइक कर देना, अपने दोस्तों के साथ भी शेयर कर देना, अपने क्लासमेट्स के ग्रुप में शेयर कर देना ताकि उन्हें भी इससे बेनिफिट मिल जाए। और चैनल को सब्सक्राइब कर लेना, बेल आइकन को प्रेस कर लेना ताकि इसी तरह के यूजफुल वीडियोस सबसे पहले आप तक पहुंच जाए। तो मिलते हैं फिर नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।